नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल. अगर आपकी फ़ोन में ऑटोमेटिकली ऐप्स इंस्टॉल हो रहा है और इस प्रॉब्लम की सोल्यूशन आप जानना चाहते हो तो आप सही वीडियो पे आ गए हो। तो इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को एकदम सही जानकारी देने वाला हूँ। आप बस वीडियो को एंड तक देखते रहो। तो इसको सॉल्व करने के लिए पहले आप आपकी फ़ोन में जो सेटिंग है, सेटिंग्स के अंदर आ जाओ। सेटिंग्स के अंदर आ जाने के बाद आपको नीचे यहाँ पे आ जाना पड़ेगा ऐप्स के अंदर। ऐप्स के अंदर मैं आ गया। अब आपको जाना है यहाँ पे system app setting and manage app, आपको मैनेज ऐप के अंदर जाना है। यहाँ पे ये जो सर्च बार है, यहाँ पे मैं कुछ ऐप्स सर्च कर लेता हूँ। आप भी ऐसे आपके फ़ोन में सर्च कर लेना। जैसे पहले मैं सर्च कर लेता हूँ क्रोम्स, तो देखो क्रोम आ गया। क्रोम के अंदर जाने के बाद, क्रोम के ऊपर टैप करने के बाद आपको नीचे जाना है और यहाँ पे ये देखो install app from unknown sources, ये जो ऑप्शन है इसके ऊपर मैं टैप करूँगा और ये जो ऑप्शन ऑन है अलाउ फ्रॉम दिस सोर्स, इस ऑप्शन को आपको ऑफ कर देना है। ऐसे ही और भी कुछ ऐप्स मैं आप लोगों को बताऊंगा, आप बस देखते रहो और आपकी फ़ोन में करते रहो। पहले तो क्रोम हो गया, उसके बाद फ़ोन से एक इनबिल्ट ऐप्स हम लोगों को देता है। जैसे मेरे फ़ोन में गेट ऐप्स नाम है इस ऐप्स का। ऐसा तरीका कि आपकी अगर किसी और ब्रांड की फ़ोन है तो ऐप स्टोर या तो कोई भी नाम से हो सकता है, उसको आप ढूंढ लो। ये इनबिल्ट ऐप्स है, इसको आप अनइंस्टॉल नहीं कर सकते हो। इस ऐप्स के ऊपर टच करो और करने के बाद ये जो install apps from unknown sources, फिर से उसके अंदर जाओ और ये देखो ये ऑफ है। ये अगर आपकी ऑन रहेगा तो ये देखो डेंजर की नोटिफिकेशन दे रहा है, तो इसको आपको ऑफ कर देना है। जैसे मेरा ऑफ में कर दिया पहले से ही, इसलिए मेरा मेरा फ़ोन में कोई अननोन ऐप्स इंस्टॉल नहीं होता है। तो उसके बाद आपको फिर से ढूंढ लेना है गूगल प्ले स्टोर। देखो गूगल प्ले स्टोर आ गया। गूगल प्ले स्टोर के अंदर भी आपको ऐसे ही जाना है और जाने के बाद install app from unknown sources, ये जो ऑप्शन देखो यहाँ पे मैंने ऑफ करके रखी है। आपकी अगर ऑन रहेगी तो ये देखो, तो आप इसको ऑफ कर देना है। इसके बिना और भी एक ऐप्स है जिसका नाम है एम आई एम आई ब्राउज़र। वो हालांकि मेरा फ़ोन में नहीं है वो, वो ऐप्स, क्योंकि मेरा फ़ोन एम आई का नहीं है, तो मेरी फ़ोन में एम आई ब्राउज़र नहीं है, आप देख सकते हो। तो आपकी फ़ोन में अगर एम आई ब्राउज़र रहेगी तो फिर से आप ऐसे ही एम आई ब्राउज़र के अंदर चले जाना है और चले जाने के बाद फिर से उस ऐप्स के अंदर इंस्टॉल अननोन सोर्सेस, ये जो ऑप्शन के अंदर जाने के बाद ये ऑप्शन ऑफ कर देना है। ऑफ करते ही देखो आप आपकी फ़ोन में जो ऑटोमेटिकली ऐप्स इंस्टॉल हो रहा है वो बंद हो जाएगा। तो अगर वीडियो अच्छा लगा एक लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर लो।